पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईएंगों पर भारत्य सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गिर्पे पत्थरों की आज लेकर जाजी यूनिट पर धवा बोल दिया कबिर बेस काँ स्कॉर्ट थ्री का भार की शेत्र गुसपैटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेफटनेंट सिंग्की पिट्रूल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से किरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा अचा गया छे घंटे बाद जब लेफटनेंट सिंग्की आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद धिलो रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दुआ बहादुरी भाईचारे और भारत के लिए फौजी बहाद। कर दो कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो दो हों झाल झाल पाल ऑप झाल झाल कर दो